नमस्कारम सद्‌गुरु, मैं रकुल हूँ और मेरा सवाल ये है कि आज हम देख रहे हैं कि महिलाओं पर होने वाले अत्याचार काफ़ी बढ़ गए हैं और हम सब वाकई बुरा महसूस करते हैं। हम एक बदलाव देखना चाहते हैं। हर दिन अखबारों में ये चीज़ें पढ़कर बहुत बुरा लगता है। आपकी राय में इस बदलाव को लाने के लिए क्या किया जा सकता है? हम सब जानते हैं कि सख्त सज़ा ही इसका उपाय है, मगर वो हो नहीं रहा है। तो आपके ख्याल से क्या किया जा सकता है महिलाओं के खिलाफ इस हिंसा को रोकने और भारत को हम सब के लिए एक अधिक सुरक्षित जगह बनाने के लिए?
Namaskaram, uh, Rakul.
हाँ, महिलाओं की सुरक्षा और शोषण का स्तर निश्चित रूप से गंभीर चिंता की बात है, बहुत ही गंभीर चिंता की। भारत में, वास्तव में दुनिया में हर कहीं, अगर हम भारत की बात करें, आपने कहा कि अधिक सख्त सजा इसका उपाय है। मुझे नहीं लगता कि अधिक सख्त सजा इसका उपाय है।
We need to understand we are a society in transition.
हमें समझना चाहिए कि हमारा समाज परिवर्तन के दौर से गुजर रहा है। इस समाज में हमने कई मूलभूत मुद्दों को हल नहीं किया है। सबसे महत्वपूर्ण चीज है शिक्षा। समाज में यह विकास, जहाँ एक महिला को अपने आसपास के जीवन के एक हिस्से के रूप में स्वीकार किया जाए, ये एक ऐसा समाज है जो काफी हद तक घर के अंदर रहने वाली महिलाओं की पीढ़ी से तेजी से सड़क पर निकल रही महिलाओं की पीढ़ी की ओर बढ़ रहा है। वो लगभग वो हर काम कर रही हैं जो एक पुरुष आमतौर पर करते हैं या पहले करते थे। तो हर किसी के दिमाग में अब ये बात आ जानी चाहिए कि ये एक सामान्य बात है। लोगों को अधिक नजदीकी की आदत नहीं है, इसलिए कई सारी चीजें हो रही हैं। निश्चित रूप से कानून लागू करना जरूरी है, मगर कानून हमेशा हमले के बाद आता है। हाँ, वो महत्वपूर्ण है, मगर समाधान नहीं है। मूलभूत चीज ये है कि अभी बहुत सारे ऐसे युवक हैं जो पहली बार गांवों से शहर की ओर जा रहे हैं और हमने मूलभूत इंसानी सेक्सुअलिटी को संबोधित नहीं किया है। हम उसकी चर्चा तक करने को तैयार नहीं हैं। 15 से 25 साल की उम्र के बीच जब एक इंसान के ऊपर हार्मोन का असर चरम पर होता है, उसका कोई हल नहीं है। हमारे पास नैतिकताएँ हैं जो पुराने समय में असरदार थी, मगर हम ऐसे समय में हैं जहाँ शादी के रूप में इन समस्याओं का एक व्यवस्थित इलाज काफी हद तक 25 की उम्र के बाद होता है। पहले 16-17 की उम्र तक शादी कर दी जाती थी, अब 25 के बाद ऐसा हो रहा है और कोई हल नहीं सोचा गया है। समय आ गया है कि हम एक देश के रूप में, एक समाज के रूप में इस पर चर्चा करें कि हम इसे कैसे हल करने जा रहे हैं। हम एक सभ्य तरीके से इसका हल खोजते हुए लोगों की मदद कैसे करेंगे। हमें इसके साथ समझौता करना पड़ेगा। सिर्फ कानून को लागू करने से यह नहीं सुलझेगा। शिक्षा, समाज का विकास और कानून लागू करना, ये सभी साथ मिलकर समाधान कर सकते हैं। मगर ये महत्वपूर्ण है कि आप सभी जिनका कुछ प्रभाव है और जिनके कई प्रशंसक हैं, खास तौर पर फिल्मी दुनिया के लोग, आप सभी को इसके बारे में खुलकर बात करनी चाहिए ताकि समाज में ये एक स्वाभाविक बातचीत का हिस्सा बन सके कि इंसानी सेक्सुअलिटी नाम की कोई चीज है जिसे संबोधित करने की जरूरत है। हर कोई संन्यासी बनकर अपनी जरूरतों से ऊपर नहीं उठने वाला। अधिकांश इंसानों को एक अलग रूप में इसका उपाय करना होगा। एक समाज इस संभावना में कैसे मददगार होता है, ये हमें देखना होगा। अगर हम चाहते हैं कि इस तरह के हमले कम हों, अगर हम अपने देश में महिलाओं को सुरक्षित रखना चाहते हैं, तो कुछ बुनियादी बातों का उपाय करना बहुत महत्वपूर्ण है।